ठीक है, एक बार आवाज़ चेक कर लेते हैं। एक बार आप लोग आवाज़ बता देना कि आवाज़ क्लियर है कि नहीं, फिर स्टार्ट करते हैं क्लास। ठीक है, सही आवाज़ सही लग रहा है, क्लियर है। तो सब लोग आ जाएं लाइव प्लीज। अब ये बहानेबाजी वाला काम नहीं चलेगा कि आपकी मर्जी कि आप पढ़ें कि ना पढ़ें, मर्जी नहीं, आपको पढ़ना है। इस तरह से नहीं कि आप यहाँ क्लास चल रही है और आप बैठे रहें। प्लीज़ सब लोगों को लाइव आना है। लिंक ग्रुप में डाल दिया गया है, जो ग्रुप में जो लोग नहीं हैं वैसे भी लाइव है, पब्लिक है ये आ, क्लास। तो अब देखो, अब लोग लाइव ही नहीं आ रहे हैं, बहुत काफ़ी लोग तो लाइव नहीं हैं। ये समस्या यही होता है, क्या बताया जाए। आए आप लोग और लोग लाइव आए फटाफट। कॉपी लेके भी बैठना, यूं वाला स्टाइल मत करना कि आप कहानी सुन रहे हो। कॉपी लेके बैठना, जहां जो नोट कॉपी और न्यूज़पेपर आप अपने पास रखना, न्यूज़पेपर भी होगा, टिक करना और नोट करते हुए चलना, ठीक है। तो शुरू करते हैं क्लास। अब बाकी देखते हैं फिर क्लास में कौन क्या कर रहा था, कि, कौन कितने लोग आए थे कितने नहीं आए थे। तो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, धीरे धीरे हम लोग पढ़ते हुए चलेंगे, समझते हुए। यही था आपका news, Bihar education minister quits. Bihar के जो एजुकेशन मिनिस्टर थे, क्विट करना मतलब किसी चीज को छोड़ देना होता है। कोई भी चीज क्विट कर दिया मतलब छोड़ दिया आपने। तो यहाँ इस्तीफा देने के लिए आया है कि जो बिहार के एजुकेशन मिनिस्टर थे उन्होंने अपना मंत्री पद से क्या कर दिया, क्विट कर दिया। क्विट करना मतलब मैं छोड़ रहा हूं कोई चीज, त्याग रहा हूं, क्विट करना, खत्म करना, छोड़ देना। तो ये शब्द आप नोट कर लेना, क्विट। अब ये देखो आपका सब्जेक्ट क्या है, बिहार एजुकेशन मिनिस्टर, वर्ब क्या है, क्विट्स। इन्होंने छोड़ दिया, इन्होंने अपने आप को, अपने आप को उस पद से हटा लिया। आवर्स आफ्टर, एज्यूमिंग चार्ज, देखो ये तो लिखा आफ्टर ही, बाद में। आप कैसे पढ़ेंगे? After assuming charge, charge assume, charge मतलब चार्ज लेना, नोट कर लेना ये शब्द एज्यूम। एक होता है ना एज्यूम, जो आप कोई चीज मानते हैं, सपोज करते हैं। देखो दो एज्यूम होता है, आप समझना। एक एज्यूम हम लोग क्लास में भी बात किए थे, एज्यूम करना मतलब सपोज करना, मानना। यहां एज्यूम तो वही है लेकिन उसका मीनिंग अलग आता है। एक एज्यूम जो एक और मीनिंग देता है उसका मतलब होता है कोई कार्यभार संभालना। क्या होता है? कार्यभार संभालना। एज्यूम चार्ज, चार्ज मतलब आपको जो काम धाम दिया जा रहा है चार्ज, तो एज्यूमिंग चार्ज। अब देखो देख लेते हैं हम लोग, आफ्टर एज्यूमिंग चार्ज, कार्यभार, अपना जो मंत्री पद मिला था उसका चार्ज संभालने के बाद, घंटों बाद, कुछ ही घंटे के बाद एजुकेशन मिनिस्टर ने क्विट कर दिया, इस्तीफा दे दिया, छोड़ दिया इन्होंने। ठीक है, यहां ये शब्द एज्यूम अच्छा था, एज्यूम मतलब किसी ड्यूटी चार्ज को संभालना। आगे चलते हैं। Two time JDU MLA is an accused in a recruitment scam. अब ध्यान देना, अब आप देखो ये टेंस का स्ट्रक्चर कौन सा है, ये कैसा वाक्य लिखा है, प्रेजेंट में लिखा है, प्रेजेंट में लिखा है, लिखा है कि two time JDU MLA is, देखो यहां क्या लगा, आर्टिकल एन, एन एक्यूज्ड, इसका मतलब इसने ये क्या डाला है, नाउन। एक्यूज्ड क्या है यहां, नाउन। क्यों? क्योंकि इसके पहले आर्टिकल लगा है। इससे आप समझ जाएंगे कि वर्ब के पहले तो आर्टिकल लगता नहीं है, ए एन दा किसके पहले लगता, नाउन के, तो इसका मतलब ये नाउन लिखा हुआ है। अब आप देखो कि जो टू टाइम जेडीयू एमएलए है ये क्या है, सब्जेक्ट, ये क्या है, सब्जेक्ट। इनकी विशेषता लिखा है इज एन एक्यूज्ड, इनकी क्या विशेषता है, ये आरोपी हैं, विशेषता लिखा है। सब्जेक्ट, सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट, और ये क्या है, लिंकिंग वर्ब, ये लिंक कर रहा। तो MLA is an accused in a recruitment scam, एक रिक्रूटमेंट के स्कैम जो हुआ था, स्कैम मतलब घोटाला, तो ये जो स्कैम है, ये जो स्कैम हुआ था, ये रिक्रूटमेंट स्कैम जो हुआ था, रिक्रूटमेंट का जो घोटाला हुआ था, उसमें ये क्या है, आरोपी।
ठीक है, मुझे लगता है इतना बात क्लियर होगा। आगे मैं बढ़ रहा हूं। आप एक चीज देखो, देखते हुए चलना है कि क्या आपने सही पकड़ा, भागने की जरूरत नहीं है, मैं भागूंगा नहीं, आप समझ, समझते हुए चलेंगे। सब्जेक्ट क्या है, मैं फिर से लिख रहा हूं। सब्जेक्ट क्या है, टू टाइम जेडीयू एमएलए। कोई एक्शन नहीं है इसमें, कोई काम नहीं चल रहा है, ये है इनकी विशेषता लिख रहा है। ये क्या है, जैसे आप बोलते हो Ram is a boy, Ram क्या है, एक लड़का है, बिल्कुल आप देखते चलो, राम इज अ बॉय। इस वाक्य में क्या है, राम और राम की विशेषता लिखा हुआ है, राम सब्जेक्ट है और ये इसका कॉम्प्लीमेंट है और ये क्या है, लिंकिंग वर्ब। उसी तरह से जेडीयू एमएलए हैं, क्या है, एक आरोपी। जैसे आरोपी क्या है यहां, नाउन, ये आरोपी हैं और ये प्रेजेंट टेंस में लिखा है, आरोपी हैं रिक्रूटमेंट के स्कैम में। स्कैम मतलब जो घोटाला होता है। आगे बढ़ते हैं, ये बात समझ गए होंगे आप। हम हम्म, भर्ती घोटाला, बिल्कुल रिक्रूटमेंट में समझ रहे होंगे आप कि भर्ती होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। Bihar new education minister, Bihar new education minister Mewalal Chaudhary on Thursday. अब मैंने क्या बताया था क्लास में आपको कि जब ये समय वाली चीज दे ना, ये जो लिखा है देखो ऑन थर्सडे, इसको उठाकर शुरू में पढ़ लो, इसको यहां से हटा लो, अच्छा रहता है, पढ़ने में दिक्कत नहीं करता। आप स्टाइल पकड़ें। अब आप पढ़ेंगे थर्सडे को, थर्सडे को आप हटा लो, इधर पढ़ लो। अब सब्जेक्ट क्या है, बिहार के नए मिनिस्टर मेवालाल चौधरी, सब्जेक्ट है। रिजाइंड, क्या वर्ब आ गया, इन्होंने क्या किया, इस्तीफा दे दिया। सब्जेक्ट क्या है, मेवालाल चौधरी, और मेवालाल चौधरी ने क्या किया, रिजाइंड, इन्होंने इस्तीफा दे दिया। अब लिखा, कब इस्तीफा दिया, लिखा है आवर्स आफ्टर एज्यूमिंग चार्ज, कार्यभार मंत्री पद का जो चार्ज इनको मिला था, कार्यभार मिला था, उसको संभालने के कुछ ही घंटों के बाद, उसको संभालने के बाद, और बाद में लिखा कुछ ही घंटों बाद, मंत्री पद वाला जो चार्ज था उसको संभालने के कुछ ही घंटों के बाद मेवालाल चौधरी ने इस्तीफा दे दिया। और ये कब हुआ है, थर्सडे को। ठीक है, बात क्लियर। आगे चलते हैं। द, द गवर्नर, गवर्नर, समझ रहे होंगे आप। The governor accepted his resignation, subject क्या है? गवर्नर। गवर्नर वर्ब क्या है? एक्सेप्टेड। क्या एक्सेप्ट किया? ये क्या है? ऑब्जेक्ट। गवर्नर ने उनके इस्तीफे को स्वीकार कर लिया। पास्ट टेंस में लिखा है कि गवर-, इन्होंने इस्तीफा दिया और गवर्नर ने उनके इस्तीफे को स्वीकार कर लिया with immediate effect. Immediate effect मतलब तुरंत, तुरंत प्रभाव से। विथ इमीडिएट इफेक्ट मतलब उसका प्रभाव तुरंत माना जाएगा। मतलब इन्होंने इस्तीफा दिया और तुरंत प्रभाव से उनका इस्तीफा क्या कर लिया उन्होंने? एक्सेप्ट कर लिया। ये इस्तीफा का, का प्रभाव कैसे लगेगा? तुरंत से, जिस समय एक्सेप्ट किए तुरंत से उसका प्रभाव लग गया, मतलब तुरंत इस्तीफा मान लिया गया। एंड अच्छा ये आगे लिख रहा, वाक्य जोड़ रहा है इससे, and building construction department minister Ashok Chaudhary was given additional charge. कह रहा उनका इस्तीफा गवर्नर ने स्वीकार कर लिया, ठीक है। अब आप देखो ये एंड से दूसरा वाक्य इसी में जोड़ रहा है, उनका इस्तीफा स्वीकार कर लिया और जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट के मिनिस्टर हैं अशोक चौधरी, सब्जेक्ट हो गया। कौन? अशोक चौधरी के लिए एडजेक्टिव डाला बहुत लंबा सा, ये कौन से हैं? बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट के मंत्री हैं अशोक चौधरी। वाज गिवन, अशोक चौधरी को दिया गया, ये पैसिव लिखा है, वाज गिवन दिया गया, एडिशनल चार्ज अतिरिक्त कार्यभार दिया गया ऑफ द एजुकेशन डिपार्टमेंट, मतलब इनको एजुकेशन डिपार्टमेंट का अतिरिक्त कार्यभार दिया गया। ठीक है, क्या यहाँ तक बात क्लियर है? मैं एक बार देख लेता हूँ। अच्छा आप लोग, अ, मैं कमेंट थोड़ा सा नहीं देखा, देख लेता हूँ। गुड इवनिंग रिंकी, अब मैं नाम पढ़ दे रहा हूँ। Abhishek Verma good evening, Aditya Singh good evening, Durgesh good evening, Vikas, Abhishek, Shalini, Shivram, Vinay, Ghanshyam, Kavita, Ankit Prajapati, Alpana, Ankur Patel, Gunjan Yadav, good evening आप सभी लोगों को। पढ़ते रहें, समझते रहें, कहीं दिक्कत आएगा आप कमेंट करना, मैं बताऊँगा। आराम से हम लोग इत्मीनान से पढ़ेंगे, कुछ छोड़ के नहीं चलेंगे। जैसे ऑफलाइन जैसे वहाँ चल रहा क्लास में, उसी तरह हम लोग बहुत आराम से समझते हुए चलेंगे। अब क्या कह रहा है कि जो गवर्नर थे, मैं एक बार मिटा दे रहा हूँ इसको पूरा, अब आप देखेंगे फिर से एक बार कि हम लोग क्या पढ़ रहे थे। गवर्नर जी ने एक्सेप्ट कर लिया उनका इस्तीफा विथ इमीडिएट इफेक्ट, तुरंत प्रभाव से, तुरंत प्रभाव से इनका इस्तीफा एक्सेप्ट कर लिया। और, और क्या हुआ, जो अशोक गहलोत हैं, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के मंत्री जो हैं, इनको वाज गिवन, अशोक गहलोत को दिया गया अरे यार सॉरी, वो अशोक गहलोत भी कुछ है दरअसल में, वो सॉरी, वो Ashok Chaudhary was given additional charge. तो ये अशोक चौधरी को एडिशनल चार्ज दिया गया ऑफ द एजुकेशन डिपार्टमेंट। ठीक है, मुझे लगता है ये बात क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अब आगे लाइन पे चलते हैं। अब क्या कह रहा, the opposition parties had raised questions. देखो ये टेंस कौन सा है, हैड लिखा है और क्रिया का थर्ड फॉर्म भी दिख रहा है, तो ये पास्ट परफेक्ट लिखा है। क्या कह रहा है, सब्जेक्ट क्या है, अपोजिशन पार्टीज। आप पूरा जो अभी ध्यान है आप सब्जेक्ट वर्ब पर लगाते हुए चलो, टेंस कौन सा है इसको पहचानने की कोशिश करो। बाकी हिंदी तो धीरे-धीरे हिंदी पढ़ते चलो, जब टेंस समझ में आएगा हिंदी भी कर ले जाओगे आप। Opposition parties had raised questions, जितनी अपोजिशन पार्टियाँ थी सबने हैड रेज्ड क्वेश्चंस, सब पार्टियों ने क्वेश्चन रेज किया। रेज करना मतलब उठाना होता है, रेज पढ़े होंगे आप, रेज मतलब उठाना। उन्होंने उठाया, क्या उठाया, क्वेश्चन। ये क्या है, ऑब्जेक्ट। उन्होंने, विपक्षी पार्टियों ने उठाया सवाल, सवाल उठाया। ओवर, किस मुद्दे पर सवाल उठाया, उसके लिए over, over mister Chaudhary's tainted past. किस मुद्दे पर सवाल उठाया, मिस्टर चौधरी के टेंटेड। आप नोट करेंगे ये शब्द, नोट कर लो, टेंटेड। टेंटेड मतलब होता है दागी, T A I N T शब्द नोट करेंगे, टेंट। ये टेंटेड जो होता है ना, इसका मतलब होता है दागी। पढ़े होंगे दागी छवि के नेता, टेंटेड बोला जाता है उनको। तो टेंटेड मतलब होता है दागी। तो जिनका, जिनके ऊपर कुछ किसी चीज का क्या लगा रहता, आरोप, दागी नेता। तो ये कह रहा कि उन्होंने सवाल उठाया मिस-, मिस्टर चौधरी के द-, दागदार पास्ट के ऊपर, मतलब उनका पास्ट बहुत कैसा है, दागी छवि वाला है, मतलब पास्ट में वो अच्छे नहीं रहे हैं, काफी इनके ऊपर आरोप लगे हैं, तो उनका छवि कैसा, दागी छवि। तो उनका जो पास्ट है वो कैसा है, टेंटेड पास्ट है। And case filed against him. अब ये आप ध्यान से देखना, अब देखो हम लोग का सब्जेक्ट क्या था, पार्टीज, विपक्षी पार्टियों ने सवाल उठाया मिस्टर चौधरी के दागी भूतकाल पर, मतलब दागी पास्ट पर, और case filed against him in a corruption case. और किस मुद्दे को लेकर सवाल उठाया? देखो सवाल दो मुद्दे को लेकर उठाया, पहला उनके टेंटेड पास्ट को लेकर, और एक केस फाइल हुआ है and case filed against him, और उनके अगेंस्ट एक केस दर्ज किया गया है इन अ करप्शन केस। और अब यही कह रहा होगा the opposition parties had raised, वही होगा मुद्दा, वही होगा कि अब एग्जैक्ट अब नीचे हो सकता पता चले, बट यही कह रहा होगा कि over mister Chaudhary's tainted past, कि मिस्टर चौधरी का जो टेंटेड पास्ट था उसको लेकर और जो केस दर्ज हुआ है उनके खिलाफ एक करप्शन केस में, इन दोनों चीजों को लेकर विपक्षी पार्टियों ने इनके ऊपर सवाल उठाया। ठीक है, तो यहां तक बात क्लियर होना चाहिए। मैं एक बार फिर से आप लोगों को दिखा देता हूं कि फोकस किस पे करना था। Opposition parties, helping verb had, main verb raised, object questions. अब आगे प्रीपोजिशन से चल रहा है, इन्होंने सवाल उठाया। अब सब, किस, किस मुद्दे पर सवाल उठाया? दो मुद्दे पर। पहला मुद्दा उनका दागी पास्ट जो था, उनका बहुत बद, बदनुमा पास्ट था, उसके ऊपर, और, और एक उनके खिलाफ एक केस दर्ज हुआ है करप्शन के केस में, उसके खिलाफ उन लोगों ने सवाल उठाया कि ऐसे आदमी को कैसे मंत्री बना दिया गया है। समझ में आ गया होगा बात। आगे चलते हैं। मिस्टर चौधरी, देखो कामा लगा है, ध्यान देना, ये क्या लगा? कामा। इसका मतलब मिस्टर चौधरी का क्या बताएगा? विशेषता बताएगा। Mister Chaudhary a two time JDU MLA. Mister Chaudhary की विशेषता लिख रहा है। मिस्टर चौधरी जो कि दो बार जेडीयू के एमएलए हैं, जो कि दो बार जेडीयू के एमएलए रह चुके हैं, from Tarapur in Munger district. देखो कामा से कामा, इसको ना ऐसे ब्रेकट कर लो आप समझने के लिए। ये मिस्टर चौधरी का क्या है विशेषता, जो कि दो बार जेडीयू के एमएलए रह चुके हैं तारापुर से, जो कि मुंगेर जिले में है। अब आप पढ़ेंगे मिस्टर चौधरी। अभी हम लोग ये विशेषता यहां से शुरू हुआ और ये विशेषता कहां खत्म हुआ, यहां पर। इसको ब्रेकट बंद कर दो। अब आप, अभी आप कहां पर हैं? मिस्टर चौधरी पर। सब्जेक्ट क्या है? Mister Chaudhary. Mister Chaudhary had earlier on November 16। देखो ये वाली चीज, ये वाली ऑन नवंबर 16, ये सब चीज, ये सब चीज एक्स्ट्रा जो डेट डालता है इसको आप हटाओ यहां से, हटाकर पढ़ो, आराम से मजेदार समझ में आएगा। इसको हटा लो यहां से।
इसको ना शुरू में पढ़ लो। पहले नवंबर 16 को ही Chaudhary had taken oath, taken oath, had taken oath. Take oath मतलब होता शपथ लेना, ओथ मतलब होता शपथ, टेकन ओथ मतलब इन्होंने शपथ लिया था। अब शपथ लिया था एज आ मिनिस्टर, किस रूप में? मंत्री के रूप में। In chief minister Nitish Kumar cabinet, Nitish Kumar के मंत्रालय में, नीतीश कुमार के मंत्रालय में इन्होंने क्या लिया था? मंत्री के रूप में शपथ लिया था, मंत्रिमंडल में, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ से क्लियर कर रहा हूँ, ये देखो विशेषता लिखी थी, देखो ये विशेषता लिखी थी। मैं इस विशेषता को एक बार मैंने पढ़ा कि मिस्टर चौधरी जो दो बार एमएलए रह चुके हैं तारापुर से, जो मुंगेर ज़िले में है। अब खत्म काम ना इसका, अब इसको मैं हटाकर पढ़ूँगा। ये तो मिस्टर चौधरी की हो गई विशेषता, अब इसको आप हटा दो विशेषता को। अब आप कनेक्ट कहाँ से करेंगे? मिस्टर चौधरी हैड। अब मैंने एक चीज ये भी बताया है कि ये जो समय वाली चीज दी हुई होती ना, इसको निकालकर शुरू में कर लिया करो, ये भी आप यहाँ से निकाल दो। आप फोकस किस पे करो? सब्जेक्ट पर और वर्ब पर। इसको भी हटा दो यहाँ से। अब आप पढ़ो, mister Chaudhary had taken oath, mister Chaudhary ने शपथ लिया, और ये टेंस कौन सा है? पास्ट परफेक्ट टेंस। शपथ लिया था एज अ मिनिस्टर, एक मंत्री के रूप में शपथ लिया था नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में, ठीक है। कब लिया था? अब पढ़ लो इसको, अब पढ़ लो, नवंबर 16 को, नवंबर 16 को। अर्लियर मतलब उससे पहले, इस्तीफा देने के पहले की बात बता रहा कि जब इन्होंने इस्तीफा दिया, जब ये विपक्षी पार्टियाँ इनके ऊपर हल्ला मचाने लगी कि अरे ये दागी हैं, दागी हैं, हल्ला उल्ला जब मचा रहे थे उसके पहले, भाई ये उससे पहले काम हुआ था ना, उसके पहले नवंबर 16 को ही इन्होंने शपथ लिया था मंत्री के रूप में। जब मंत्री के रूप में इन्होंने शपथ लिया है तब विपक्षी पार्टियों ने हल्ला मचाना शुरू किया कि इनका पास्ट कैसा है, दागी है, ये अच्छे नहीं है, इनका जो बीता कल है वो दागी है और इनके खिलाफ केस दर्ज है। इन दोनों मुद्दों को लेकर विपक्षी पार्टियों ने हल्ला शुरू कर दिया। उस हल्ला शुरू करने के पहले नवंबर 16 को इन्होंने मंत्री के रूप में शपथ लिया था। क्लियर है बात? आप एक बार लिख लेंगे, टेक ओथ, टेक ओथ मतलब होता है शपथ लेना। अच्छा शब्द है शपथ लेना, ठीक है। तो नोट कर लेंगे आप इसको, नोट कर लेना, नोट करते हुए चलना, बाद में वीडियो में इसके कभी बीच में लगे स्क्रीनशॉट ले लो आप। चलते हैं, ये बात क्लियर है ना। देखो मैं फोकस किस पे कर रहा हूं, आप जब पढ़ें इत्मीनान से, क्योंकि दो चार छह दिन में बहुत बहुत भागने की जरूरत नहीं होती, आप सीखते हुए चलो। जो मैं टेक्निक बता रहा हूं, जैसे मैंने बताया जब ये कामा लगा विशेषता है, तो जब विशेषता है उसको आप विशेषता को एक बार पढ़ लो, उसके बाद थोड़ा सा इसको साइड में कर दो, थोड़ा सा साइड में कर दो। अब आप आओ मेन सब्जेक्ट पर, मेन खेल आप सब्जेक्ट और वर्ब पे चलो। सब्जेक्ट वर्ब, हैड, हैड का आगे मेन वर्ब कहां लिखा, टेकन, और क्या taken, oath. As a minister, इन्होंने शपथ लिया एक मंत्री के रूप में बिहार के मंत्रिमंडल में। आगे बढ़ते हैं, बात क्लियर हो गया होगा। अरे एक बार हाँ नहीं कुछ आप लोग बता भी दो, क्या ठीक है कि कहीं कुछ मैं भाग तो नहीं रहा हूं बहुत तेज। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो क्या, अ, समझ में आ रहा है ना आप लोगों को? ही, अब आगे चलते हैं। He was later made new education minister of the state. बाद में, पहले तो इनको मंत्री पद का शपथ दिलवाया गया था, इनको मंत्री बनाया गया था कब, नवंबर 16 को। तब इनको बताया नहीं गया था कौन से मंत्री हैं, बस इनको ये पता था कि ये कैबिनेट मंत्री हैं। अब बताया गया ही वाज लेटर मेड, और बाद में इनको बनाया गया, ध्यान देना पैसिव लिखा है, ही वाज मेड, उनको बनाया गया, इन्होंने नहीं बनाया, इनको बनाया गया। क्या बनाया गया, new education minister of the state, प्रदेश का नया एजुकेशन मंत्री बनाया गया इनको, ठीक है ना। चलो ठीक है, क्लियर चल रहा, तो ये बात आप समझ गए होंगे। ये वाक्य भी हो गया, जहां जो काम की चीज है मैं बता रहा हूं, और ग्रामर भी जहां अच्छा है मैं दिखा दे रहा हूं। ऑन थर्सडे, थर्सडे को he assumed charge, subject he assumed verb charge object. Thursday को उन्होंने चार्ज संभाल लिया, थर्सडे को उन्होंने चार्ज क्या कर लिया, एज्यूम कर लिया। एज्यूम करना मतलब संभाल लेना, उन्होंने चार्ज संभाल लिया। अब चार्ज कौन सा, charge of the department, department का, कौन से डिपार्टमेंट का, एजुकेशन वाला, एजुकेशन डिपार्टमेंट का इन्होंने चार्ज संभाल लिया था कब, थर्सडे को। एंड वेंट, अब आप देखो ध्यान देना, मैंने क्लास में बताया था जब दो वर्ब जुड़ेगा एंड से, एंड से क्या जुड़ा है, वेंट। वेंट के पहले कौन सा वर्ब है, एज्यूम्ड। आप दोनों टेंस मैच कराओ ये वर्ब, क्या ये we to लिखा है पास्ट इंडेफिनिट, और ये भी क्या है पास्ट इंडेफिनिट। क्या जो एंड से दोनों वर्ब जोड़ रहा है दोनों का फॉर्मेट सही है? एकदम सही है। ये भी पास्ट इंडेफिनिट में लिखा है और ये भी पास्ट इंडेफिनिट में लिखा है, इसका मतलब कोई दिक्कत नहीं, एकदम सही है। उन्होंने चार्ज संभाला डिपार्टमेंट का और गए, went to meet chief minister Nitish Kumar. Charge संभाला और चार्ज संभालते ही तुरंत उसके बाद उनका तुरंत कहां गए, मंत्री जी से, नीतीश कुमार जी से मिलने। दोनों वर्ब, दोनों काम साइमल्टेनियस हो रहे हैं लगातार। यूं चार्ज संभाले और यूं तुरंत निकल गए नीतीश कुमार से मिलने। ठीक है, अब एग्जाम में क्या खेलेगा देखो, ध्यान देना, ध्यान देना। अब एसएससी क्या बनाएगा क्वेश्चन, देखो एसएससी इसी क्वेश्चन को ऐसे लिखेगा, he assumed charge of the department and, देखो ये बदल देगा, वो वो ऐसे न्यूज़पेपर उठाएगा और लिख देगा has gone to meet chief minister Nitish Kumar. जब पहला एक्शन चार्ज संभाले हैं पास्ट इंडेफिनिट में और तुरंत एंड से आप दूसरा वर्ब जोड़ रहे हैं, तो ये काहे को प्रेजेंट परफेक्ट में करेंगे, ये भी किसमें होगा, पास्ट इंडेफिनिट में। तो आप अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर रखेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। The closed door meeting, closed door meeting, closed door meeting, ये मीटिंग की विशेषता लिखा है। कैसी मीटिंग थी? बंद दरवाजे वाली, मतलब सीक्रेट मीटिंग टाइप का, मतलब कोई बहुत ज्यादा लोग नहीं थे, यही लोग थे। Closed door meeting, closed door meeting मतलब बाहर का कोई नहीं, मतलब ये पर्सनल इनका बहुत स्पेशल एक मीटिंग था। क्लोज्ड डोर मीटिंग लास्टेड, देखो वर्ब आ गया, सब्जेक्ट क्या है, मीटिंग, लास्टेड। अच्छा ये लास्ट शब्द नोट करेंगे आप, लास्टेड जो लिखा है ना, इसको आप नोट करेंगे जरा, आप नोट कर लो। लास्टेड देखो लिखा है उसमें मीटिंग, मीटिंग लास्टेड फॉर कुछ लिखा था, मुझे अब, अब मुझे नहीं दिख रहा, ऐसे कुछ था। मीटिंग दो घंटे तक चला था। ये जो लास्टेड होता है ना, लास्टेड मतलब पढ़ा जाता है कोई चीज कितना समय तक चला, कितना समय तक। ये जैसे आप बोलते हैं ना लॉन्ग लास्टिंग, लॉन्ग लास्टिंग मतलब क्या होता है, लंबे समय तक चलने वाली चीज, लॉन्ग लास्टिंग लंबे समय तक चलने वाली चीज। तो ये लॉन्ग तो हो गया लंबा, और लास्टिंग मतलब चलना। यहां देखो लिखा मीटिंग लास्टेड मतलब मीटिंग चला, मीटिंग लास्टेड, मीटिंग चला दो घंटे तक। ये बड़ा अच्छा शब्द आता है लास्ट, क्योंकि ज्यादा जो जब हम लोग देखते हैं ना तो लास्ट मतलब सब कोई लास्ट, लास्ट मतलब अंतिम, बस। तो अंतिम तो होता है, लेकिन ये जब वर्ब के रूप में आएगा ना लास्टेड, यहाँ क्या है देखो, meeting lasted, past indefinite tense लिखा है, मीटिंग चली दो घंटे, यहाँ लास्ट क्या है वर्ब। आते हैं भैया हम लोग इस पे आते हैं। अब देखो लिखा है, अरे ये कहाँ गया हम लोगों का, इधर आ गया, अरे ऊपर था, एक सेकंड, हाँ यहाँ पर था, ये लिखा था, देखो यहाँ पर थे हम लोग। क्लोज्ड डोर मीटिंग, जो इनकी सीक्रेट पर्सनल मीटिंग थी, सीक्रेट मीटिंग थी, क्लोज्ड डोर मतलब सीक्रेट मीटिंग समझेंगे, जो इनका सीक्रेट मीटिंग था लास्टेड फॉर एन आवर, ये चला एक घंटे तक। एंड सून आफ्टरवर्ड्स, और उसके तुरंत बाद ही sent his resignation, and soon afterwards, afterwards और उसके तुरंत बाद, मीटिंग दो एक घंटे चला और उसके तुरंत बाद ही सेंट हिज रेजिग्नेशन, उन्होंने भेज दिया अपना इस्तीफा। मीटिंग के तुरंत बाद उन्होंने अपना इस्तीफा भेज दिया टू the Raj Bhavan. कहां भेज दिया इस्तीफा? राजभवन में इस्तीफा भेज दिए। व्हिच वाज एक्सेप्टेड, क्या राजभवन के लिए लिखा? नहीं, ये किसके लिए लिख रहा है? इन्होंने इस्तीफा भेजा व्हिच वाज एक्सेप्टेड, जो कि स्वीकार कर लिया गया बाय द गवर्नर, गवर्नर के द्वारा, विथ इमीडिएट इफेक्ट, तुरंत प्रभाव से। इस्तीफे को स्वीकार कर लिया गया तुरंत प्रभाव से। ठीक है, समझ में आ रहा होगा आपको। आगे बढ़ते हैं। अशोक चौधरी, अशोक चौधरी, अब देखो फिर कामा लगा है, ध्यान देना, यही सब कुछ टेक्निक आप पकड़ लो, बहुत अच्छा चलेगा, बहुत बहुत मजेदार चीज है न्यूज़पेपर। अशोक चौधरी, ये क्या है? विशेषता, कामा लिखा विशेषता। अशोक चौधरी जो कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन मिनिस्टर हैं, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन मिनिस्टर हैं। अब ये रिलेटिव प्रोनाउन होता है, इससे भी विशेषता लिखते हैं। अब ये किसकी विशेषता लिखी है? मंत्री का। कौन से मंत्री का? मतलब चौधरी की विशेषता कि वो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन मिनिस्टर हैं। अब उसी में आगे बढ़ा रहा, उसमें विशेषता में विशेषता, building construction minister who also holds, चाहे यहां से पढ़ो चाहे वहां से पढ़ो, कि वो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के मंत्री जो कि who also holds other departments as well, जो रखते हैं, जो रखते हैं अन्य डिपार्टमेंट्स भी, एज वेल मतलब भी, मतलब एजु-, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन मिनिस्टर तो हैं ही, उसके अलावा उनके पास और भी मंत्रालय है, उनके पास वो रखते हैं और भी डिपार्टमेंट, मतलब उनके पास और भी डिपार्टमेंट का चार्ज है। ऐसे चौधरी, देखो अब कामा से कामा देख लो आप, एक बार, एक बार देख लो, ये कामा, ये कामा, मैं ब्रैकेट बंद कर दे रहा हूं। ये किसकी विशेषता थी? चौधरी की। अभी हम लोग चौधरी पर खड़े हैं, कहां खड़े हम लोग? चौधरी पर। चौधरी की विशेषता थी, चौधरी जो कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन मिनिस्टर हैं, जो कि रखे हुए हैं और भी डिपार्टमेंट का चार्ज अपने पास रखे हैं। ऐसे चौधरी, अब जोड़ेंगे आप, चौधरी वाज गिवन, विशेषता हटा दो। अब, अब आप क्या करो, अब इसको हटा दो, बहुत पढ़ लिया, अब आप इसको हटा दो। अब यहां से पढ़ो, Chaudhary was given additional charge, Chaudhary को दिया गया अतिरिक्त प्रभार ऑफ एजुकेशन डिपार्टमेंट। किसका अतिरिक्त प्रभार दिया गया? एजुकेशन मंत्रालय का। जब उन्होंने, देखो लिखा था, मीटिंग चली एक घंटा, उसके बाद इन्होंने इस्तीफा दे दिया, इस्तीफा तुरंत स्वीकार कर लिया गया तुरंत प्रभाव से। उसके बाद अशोक चौधरी को एक्स्ट्रा, अ, एडिशनल चार्ज दिया गया एजुकेशन डिपार्टमेंट का। ठीक है, यहां तक बात क्लियर होगा। एक बार मैं कमेंट देख लेता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल ठीक बात है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो सारा खेल आप एक बार देखो, आप महसूस करो कि ये जो विशेषता लिख रहा है, एकदम से आप देखोगे, एकदम से इतना भयंकर, आप दो तीन पैसेज पढ़ रहे हैं, आपको लग रहा होगा, देखो ये कामा से ये कामा, क्या मैं ब्रैकेट बंद करूं, ये कामा से ये कामा, ये क्या लिखा है, चौधरी की फिर से विशेषता लिखी है। अब अगर आप समझदार हैं तो अब आप, अगर आपको मैंने कहा सब्जेक्ट और वर्ब मैच कराना है तो ये कामा से ये कामा आप हटाएंगे और जोड़ेंगे mister Chaudhary was an accused, mister Chaudhary एक आरोपी थे इन अ रिक्रूटमेंट स्कैम, एक भर्ती घोटाले में, ऑफ 167। अब ये देखो लिखा है रिक्रूटमेंट स्कैम, भर्ती घोटाला, ऑफ किसका भर्ती घोटाला, of 167 assistant cum junior scientist job, जो एक सौ सड़सठ साइंटिस्ट कम जूनियर साइंटिस्ट का जॉब था 2012-13 में, उसमें भर्ती घोटाला किए थे। और उस भर्ती घोटाले में क्या थे ये आरोपी, क्या थे, Chaudhary was an accused, Chaudhary थे, क्या थे? एन एक्यूज्ड, एक आरोपी। कैसा स्ट्रक्चर है, इसमें कोई काम नहीं चल रहा है। चौधरी की विशेषता लिखा है चौधरी, और यहाँ वाज क्या है? लिंकिंग वर्ब, और ये क्या है? इस चौधरी जी का विशेषता, जिसको हम लोग बोल देते हैं सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है। Chaudhary was an accused, Chaudhary एक आरोपी थे। इन आ रिक्रूटमेंट स्कैम, एक भर्ती घोटाले में। अब भर्ती घोटाले के लिए जोड़ रहा है scam of 167 assistant cum junior scientist. ये भर्ती रिक्रूटमेंट स्कैम के बारे में लिख रहा है, recruitment scam of 167 assistant cum junior scientist, एक सौ सड़सठ असिस्टेंट कम जूनियर साइंटिस्ट की जो जॉब आई थी उसका जो भर्ती घोटाला हुआ था उसमें ये आरोपी थे यूनिवर्सिटी में। अब आप समझ गए होंगे। अच्छा, मैंने ये पढ़ा नहीं, अब विशेषता पढ़ लो आप, ऐसा नहीं है। ये किसका विशेषता लिखा था, अब एक बार इसको पढ़ लो। Mister Chaudhary former vice chancellor of the Bihar agriculture university, जो कि पुराने, फॉर्मर मतलब पुराने, पुराने जो पहले थे, पहले क्या थे? वाइस चांसलर थे Bihar agriculture university of Sabour in Bhagalpur district. ये इस यूनिवर्सिटी के क्या थे? पुराने वाइस चांसलर फ्रॉम 2010 से 2015। देखो लिखा है ये कब से थे? 2010 से 2015 तक ये वाइस चांसलर थे। ये किसकी विशेषता है? चौधरी जी का। अब विशेषता हटा के मैंने पढ़ दिया था, अब काम इधर से सही है आपका। टेक्निक समझो कि कुछ नहीं है। आप देखो इतना लंबा सा जो आपका वाक्य लिखा था ये तो मैंने उड़ा दिया, मैंने कहा ये विशेषता है, ये तो, ये तो खत्म हो गया, अब बहुत भारी जो लग रहा था। अब आप देखो लिखा है mister Chaudhary was an accused. अब आप समझो, देखो ध्यान दो, मिस्टर चौधरी, लो मैं चौधरी ने मैं एबीसी लिख दे रहा हूं, ठीक है, mister ABC was an accused. अब आप समझो इतना लंबा जो पूरा पैसेज भर लिख दिया है ये क्या था? महज एक सिंपल एक चार शब्दों का वाक्य था। अगर आप समझेंगे मिस्टर चौधरी, और चौधरी की विशेषता है कि चौधरी क्या थे? एक आरोपी थे। ये चौधरी जी हैं, चौधरी जी की विशेषता है, और ये अपना क्या है? लिंकिंग वर्ब, बस खेल खत्म है। और इतना, इतना बड़ा सब डिटेल दिया है, इसी में सब जोड़ता चला जा रहा है, लेकिन मेन वाक्य आपका यही था।
चलो आ जाते हैं अब हम लोग इस पर, ठीक है, ये देख लेते हैं। Good evening Ankit, Priya, good evening Vinita. आगे इधर आते हैं, पेनाल्टी फॉर नॉट, कोई बहुत जरूरी नहीं है कि पूरा देखें, जहां तक रहेगा देख लेंगे, जब जहां लगेगा कि अब ज्यादा हो रहा छोड़ देंगे। Penalty for not wearing mask in public, कह रहा है पेनाल्टी जो है, पेनाल्टी किस बात का, for not wearing mask, mask ना पहनने का, और कहां पर, इन पब्लिक मतलब पब्लिक प्लेस पर, पब्लिक जगहों पर, जहां पर जमौड़ा होता पब्लिक प्लेस आप जानते हैं, बस अड्डा, रेलवे स्टेशन, ये वो सब जो पब्लिक प्लेसेज हैं, पब्लिक प्लेसेज पर, इन पब्लिक मतलब पब्लिक, इन पब्लिक से क्या मतलब है, पब्लिक प्लेसेज, जहां ज्यादा आम जनता आती जाती है, इन पब्लिक बोला जाता है उसको, मतलब पब्लिक प्लेसेज। तो penalty for not wearing mask, penalty mask ना पहनने के लिए, कहां पर, पब्लिक प्लेसेज पर, लिखा up, penalty, penalty up, penalty बढ़ गया, फ्रॉम 500 टू 2000, अब पेनाल्टी अप हो गई है, अप हो गई है मतलब बढ़ गई है, बढ़ गई है 500 से लेकर 500 से अब कहां चली गई, जो पहले 500 पेनाल्टी थी अब वो पेनाल्टी अप हो गई है, 500 से कहां पहुंच गई अब 2000 पर। और ये कौन सी पेनाल्टी है, अगर आप मास्क नहीं पहनेंगे कहां पर, पब्लिक प्लेसेज पर, तो अब पेनाल्टी 500 की बजाय आप कितना भरेंगे, 2000। अरे आपके लिए नहीं तो न्यूज कहीं और का होगा, आप टेंशन ना लो, आप टेंशन ना लो, आप काम चलाओ, मतलब ऐसा नहीं, मतलब काम चलाओ मतलब क्या, मास्क तो पहनना ही है, बशर्ते ये दिल्ली का है खैर न्यूज। तो सीएम विजिट्स डीडीयू, सब्जेक्ट क्या है, सीएम वर्ब विजिट्स और ऑब्जेक्ट डीडीयू। सीएम ने विजिट किया, दिल्ली यूनिवर्सिटी होगा DDU, which increased ICU beds. ये किसके लिए लिख रहा है, ये डीडीयू के लिए लिख रहा होगा, क्योंकि कामा किसके बाद लगा है, डीडीयू के लिए लगा है। डीडीयू, यार ये दिल्ली यूनिवर्सिटी नहीं होगा, कुछ और हो सकता हो, पता नहीं, जो भी कुछ हो, कोई अस्पताल होगा ये डीडीयू। मुख्यमंत्री जी ने डीडीयू का विजिट किया, डीडीयू गए। अब डीडीयू के लिए लिख रहा which increased ICU beds, DDU जिसने की बढ़ा दिया। ध्यान देना, मैं हटा रहा हूं थोड़ा सा, आप कामा जरूर देख लें। देखो लिखा है, क्या मेन वाक्य हुआ कि नहीं हुआ, आप ये मुझे ये बताओ, क्या ये पूरा वाक्य कंप्लीट हो गया? बिल्कुल, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। सीएम ने दौरा किया, कहां का दौरा किया, डीडीयू का, वाक्य हो गया। अब देखो लिखा कामा, अब डीडीयू व्हिच इंक्रीज्ड, डीडीयू जिसने की बढ़ाया, क्या बढ़ाया? आईसीयू बेड्स, जिसने की आईसीयू बेड्स की संख्या बढ़ा दिया फ्रॉम 50 टू 100, 50 से कहां बढ़ा दिया? 100 पर। टू रिव्यू प्रिपेयर्डनेस। अब ध्यान देना, अब देखो, अब ये गड़बड़ हो जाता है पढ़ने में, आप ध्यान देना, आप लोग ध्यान देना। अब देखो तरीका क्या है। अब मैं कामा से कामा को बंद करूंगा, कामा से कामा मैं बंद करूंगा, ठीक है। ये किसकी विशेषता है? डीडीयू की। खत्म ना, डीडीयू की विशेषता समझ गए ना। डीडीयू क्या है? एक अस्पताल है जहां पर बेडों की संख्या 50 से कितनी हो गई है? 100। अब हटा लो इसको, पढ़ लिए ना आप, अब अब इसको हटा लो। अब ये दिक्कत करता है बार बार, अब इसको हटाकर पढ़ो आप जरा अब एक बार, ये विशेषता हट गया। चलो अब आओ, अब एकदम मक्खन जैसे पढ़ो आप बढ़िया। सीएम विजिट्स डीडीयू, सीएम ने डीडीयू का विजिट किया। अब आगे जोड़ो आप, टू रिव्यू प्रिपेयर्डनेस, क्या करने के लिए? टू रिव्यू समीक्षा करने के लिए, प्रिपेयर्डनेस मतलब तैयारियों का, क्या क्या तैयारी है, उस तैयारी का क्या करने के लिए? समीक्षा करने के लिए। जैसे मैंने एक बताया था आपको, ही वेंट टू स्कूल, ऐसे आप बोलते हैं, वो स्कूल गया, गया वाक्य हो गया कंप्लीट। अब आगे आप क्या लगाते हैं? टू स्टडी, वो क्या है? तब मैंने बताया था कि वो बाद में जब ऐसे आप लगाते हैं तो ये क्या बताता है, वाक्य खत्म होने के बाद पर्पज, पर्पज के लिए आ जाता है। वह स्कूल गया टू स्टडी, क्या करने के लिए? पढ़ने के लिए। अब देखो एकदम सेम तरीके से सीएम विजिट्स डीडीयू, सीएम डीडीयू गए, सीएम डीडीयू का दौरा किए, टू रिव्यू, क्या करने के लिए? रिव्यू करने के लिए, किस चीज का? तैयारी का, तैयारी का जायजा लेने के लिए, ठीक है। अब डीडीयू क्या था? डीडीयू जिसने कि आईसीयू बेडों की संख्या बढ़ाकर 50 से कितना कर दिया है? 100 पर। एक आध और देख लेते हैं, फिर यहां पे मुझे लगता है कि बहुत बहुत भारी वो ना करके। अच्छा, Deen Dayal Upadhyay hospital, okay thank you Ankit, Priya thank you बताने के लिए कि ये है दीनदयाल उपाध्याय हॉस्पिटल। तो अब यहां देख लेते हैं, देखो लिखा है, ध्यान देते हुए चलेंगे, टू क्रिएट एन, ध्यान देना, to create an effective deterrent, दे ध्यान देना, टू से आप जब टू पढ़े होंगे तो आपके दिमाग में आया होगा कि ये तो सब्जेक्ट हो सकता है, सब्जेक्ट हो सकता है। टू प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म क्या हो सकता है? सब्जेक्ट। इसके अलावा अभी मैंने बताया ये क्या भी होता है, पर्पज भी बताता है। अब आप देखोगे अगर सब्जेक्ट होता तो यहां कामा ना लगता, फिर फिर इसके बाद क्या दिखता आपको? वर्ब दिखता। लेकिन यहां क्या है? कामा, और कामा के बाद ये क्या है? नाउन। फाइन लिखा है, द फाइन, द फाइन ये लिखा है नाउन। अब आप समझ जाओ खेल, खेल बदल गया। ये जो लिखा है ये सब्जेक्ट नहीं है। अब जब भी ऐसा दिखेगा, जैसे वर्ब का आईएनजी भी मैंने बताया था, अगर वहां लिखते लिखते कामा लग गया और कामा के बाद दूसरा नाउन शुरू हो गया तो अब ये सब्जेक्ट नहीं है। अब बल्कि सब्जेक्ट क्या है? ओरिजिनल ये है। धीरे धीरे समझते चलना आप आएगा। To create an effective deterrent, create करने के लिए, to create an effective deterrent, पहली बात तो डिटर शब्द आप लिखो, डिटर, डिटर करना, ये नोट कर लो आप। डिटर करना मतलब किसी को कोई काम करने से रोकने की कोशिश करना, रोकना, हतोत्साहित करना कि कोई दूसरा आदमी ऐसा काम कतई ना करे, उसके लिए क्या होता है? डिटर करना, रोकना। क्या करना? रोकना, कोई काम करने से रोकना, या क्या करना, कोई काम करने से क्या करना, हतोत्साहित करना कि अगर करोगे तो बहुत पीटे जाओगे। समझ रहे हो कि नहीं? ये क्या करना होता है? डिटर करना। डिटर करना मतलब कोई, जैसे पुलिस अगर डिटर कर रही है, इसका मतलब पुलिस आपको वो काम करने से रोक रही है। पुलिस आपको कह रही होगी अगर आपने किया तो लाठी मिलेगा आपको। तो ये क्या है? डिटर करना, रोकना। जैसे प्रिवेंट होता है ना, उसी तरह का शब्द होता है deter. To create an effective deterrent, बनाने के लिए, क्या बनाने के लिए? कारगर, कारगर रोकथाम। कारगर क्या? रोकथाम, कि कोई आदमी कुछ गड़बड़ ना करे, उसको कारगर बनाने के लिए, उसको कारगर बनाने के लिए the fine for not wearing a mask, वो जो फाइन है मास्क ना पहनने के लिए, फाइन कौन सा? अब आप देखो एक बार फिर से आते हैं, डिटर वाला हो गया होगा उम्मीद है, डिटर आप नोट कर लिए होंगे, डिटर मतलब काम करने से रोकना। देखो लिखा द फाइन, द फाइन के बाद क्या लगा है? अब आप चलो, ये तो नाउन है, क्या दिख रहा है कि नहीं आपको? ये नाउन है भैया, ठीक है, नाउन है। अब देखो नाउन के बाद ये प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन वाला हिस्सा काट दोगे, प्रीपोजिशन के बाद ये वर्ब नहीं मिलेगा यहाँ, ये काटोगे आप, for not wearing a mask in public, ये सब काट दोगे आप, ये काट दोगे। अब क्यों? क्योंकि वो preposition for not wearing a mask ये कहाँ खत्म हो रहा, यहाँ पर इन पब्लिक। अब ये दिख रहा होगा आपको हैज बीन इंक्रीज्ड, ये कहाँ से जुड़ रहा, fine, the fine has been increased, fine बढ़ा दिया गया है 500 से 2000 रुपया इन द कैपिटल, देश की राजधानी दिल्ली में। किस बात के लिए फाइन बढ़ाया गया? टू क्रिएट। अब इसको आप यहां पढ़ो, इसको आप यहां लेकर आओ, to create an effective deterrent, spelling क्या, डबल आर ई एन टी, ठीक है। अब आप पढ़ो, देखो क्या वही पर्पज है, उस पर्पज को बाद में ना लिख के इसने शुरू में लिख दिया है। सब्जेक्ट क्या है? The fine. कैसा fine? For not wearing a mask, mask ना पहनने वाला फाइन। और मास्क कहां नहीं पहनने वाला? पब्लिक जगहों पर अगर आप मास्क नहीं पहनते हैं तो उसका जो फाइन है, सब्जेक्ट क्या है? फाइन हैज बीन इंक्रीज्ड, उस फाइन को बढ़ा दिया गया है 500 से कहां बढ़ा दिया गया? 2000 पर दिल्ली में। क्यों बढ़ा दिया गया है? उसका पर्पज क्या है? To create an effective deterrent, ताकि एक कारगर रोकथाम, एक कारगर डिटरेंट बनाया जा सके, जिससे लोग डरें, जिससे लोग मास्क पहने। अगर 2000 रुपया फाइन होगा तो वो, वो क्या होगा? वो डिटर होंगे लोग, लोग उससे बात को मानेंगे, गलत काम करने से रुकेंगे, तो वो कैसा होगा? इफेक्टिव डिटरेंट, ठीक है। तो क्लास कितने बजे? बस बंद ही है क्योंकि बहुत ओवर टाइम नहीं लेंगे, बस अब, अब बहुत हो गया, क्योंकि एक टाइम से ज़्यादा नहीं करेंगे, तो ऐसा नहीं है कि ओवरडोज नहीं करेंगे, नहीं तो कुछ लोग खफा भी हो जाते हैं, और उनका भी बात सही है, बहुत ओवरडोज किसी चीज़ का नहीं सही है। अब यहाँ पर फिलहाल बहुत, क्योंकि जो भी पढ़ना पढ़ाना ऐसे तो है, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है, चलता रहेगा। फिर मैं कल जो है अब बाकी चीज़ें देखो, बहुत भाग के नहीं पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि ब-, कोटा पूर्ति करने का मतलब नहीं है कि मैं बता दूं जितना बताया था सब पढ़ा दूं। जितना पढ़ाऊंगा सही चलेगा, मजा आए, आपको समझ में आए, वो ज़्यादा जरूरी है। 8 10 15 दिन मैं बहुत इत्मीनान से आराम आराम से बताऊंगा, आप समझने की कोशिश करो। मेन आप कहाँ पर चलोगे, सब्जेक्ट, वर्ब, अगर ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट, उस पर फोकस करो। बीच में बहुत चीजें दिखेंगी, जैसे कामा से कामा, ये विशेषता वाली, ये वाली चीजें बहुत दिखेंगी आपको। आज दिखा होगा, ये बहुत बहुत आ, आ, दिखेगा। अगर आप उसको सही से समझ के हटा कर पढ़ोगे तो मजा आएगा। दूसरी चीज क्या है, मैंने कई बार बताया कि जब टाइम लिखे बीच में, वो फर्जी में दिक्कत करता है, तो कोई मतलब नहीं होता, उसको उठाकर शुरू में पढ़ लिया करो, तो दिक्कत तब कुछ सेंटेंस आपका अच्छा बनने लगता है। तो इन सब चीजों को आप अच्छे से समझो, और जो मीनिंग मैंने बताया है, मीनिंग आप नोट करेंगे, मीनिंग आप नोट करेंगे, मैं कॉपी चेक करूंगा क्लास में, ठीक है ना। मीनिंग आप नोट करेंगे और क्लास में मैं किसी दिन कॉपी चेक करूंगा। तो अगर मुझे ऐसा दिखा कि ये जो मैं ऑनलाइन वाला पढ़ा रहा हूं अगर नोट नहीं है तो फिर सही नहीं होगा आपके लिए, आपके लिए थोड़ा दिक्कत हो सकता है, तो आप नोट करेंगे, ठीक है। और मीनिंग का अलग कॉपी होना चाहिए। कल मैं सैंपल अपना एक कॉपी रख दूंगा, आप लोग देख लेंगे कि कैसे मीनिंग नोट करना है। मिक्सअप मत करना, सब ग्रामर मीनिंग सब एक में भूसे जैसा मत करना, अलग अलग बढ़िया अच्छा कॉपी बनाइए, ठीक है। और आप लोग जो भी अब जिसका सोने का टाइम है सोए, पढ़ना हो तो पढ़ें आप लोग, और मिलते हैं सुबह क्लास में। ओके, thank you. उम्मीद है कि अच्छा लगा होगा आप लोगों को, आप लोगों को। तो ओके, गुड नाइट, मिलते हैं सुबह क्लास में।